नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel civil execution में। यहाँ प्रैक्टिकल वीडियो के ऊपर पूरी जानकारी मिल रही है दोस्तों, जो सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड है। काफ़ी सारे वीडियो बन चुके हैं हमारे चैनल पे जो कि कंस्ट्रक्शन वर्क से रिलेटेड हैं, एक्सवेशन के बन चुके हैं, शटरिंग के बन चुके हैं। ये आज का जो टॉपिक होने वाला है दोस्तों, ये इंटरेस्टेड है जो कि फिनिशिंग आइटम वर्क से लेके है। जैसा कि आप पिक में देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ डब्ल्यू टू इस तरह से मार्क्स किए हुए हैं, डब्ल्यू लिखा हुआ है, यहाँ देखिए एफ डी फोर लिखा हुआ है। तो ये हैं क्या दोस्तों, और जब आप साइट पे काम करने जाएंगे तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स आएंगी, आप क्या चीज़ अनदेखा करेंगे तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, आप किस ट्रबल में फंस सकते हैं, ये सारी बातें आज के वीडियो में पता चलने वाली है दोस्तों। और वीडियो जरूर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। साथ ही साथ और भी आपको जानकारी के लिए यदि वीडियो देखनी है तो आप हमारे प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, चैनल पेज पे जाके देख सकते हैं। अब आज की वीडियो बनाने का सबसे मेन पर्पस ये है दोस्तों कि जब आप कभी साइट पे जाते हैं या तो नए नए या फिर काफ़ी थोड़ी सी गलतियां भी होती हैं जहां कभी-कभी आप ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो वहां मैं बताना चाहता हूं कि फिनिशिंग ड्राइंग में जब brick work चालू हो जाता है आपका, उस समय से लेके लास्ट तक आपको क्या-क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए या फिर कैसे अवेयर रहना चाहिए कि आपकी कोई गलती ना हो, ये आज के वीडियो में आपको पता चलने वाला है। यहाँ छोटा सा एक एग्जाम्पल देखें दोस्तों, आपको ग्रिड दिख रहा है, सेवन एट नाइन दिख रहा है, यहाँ स्टेयर केस का एक है शेड्यूल और ये प्लान शेड्यूल है दोस्तों जो कि आर्किटेक्चर शेड्यूल बोलते हैं, जिसमें आपको brick work करने का जो भी इंस्ट्रक्शन होता है, door window शेड्यूल, ये जितनी भी चीजें होती हैं एक प्लान में यदि शो किया जाए तो उसको आर्किटेक्चर प्लान व्यू बोलते हैं दोस्तों, या ये हमेशा याद रखिएगा। और यहाँ देखिए जैसे ये जो लाइनिंग है ये brick work की है, जैसा कि आप सिविल इंजीनियरिंग ड्राइंग में पढ़ते थे कि कोई भी पैरेलल यदि लाइन खींची गई हो और उसमें इस तरह के सिंबल्स हों तो वो brick work का सिंबल होता है। यहाँ देख सकते हैं सेम window का है और एफ डी फोर का है। F D four means fire door होगा यहाँ पे दोस्तों। ये सारा लेवल भी लिखा हुआ है, यहाँ देख सकते हैं आप। अब मेन दिक्कत क्या आती है कि जब आप डोर करने जाते हैं तो सबसे पहले मैं डोर से ही स्टार्ट करता हूं कि डोर करते समय जब आप brick work करते हैं तो आपको opening size से आपको brick work ज्यादा रखनी पड़ती है। कितनी ज्यादा रखनी पड़ती है दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं। एफ डी फोर का एग्जाम्पल दे रहा था मैं। एफ डी फोर का देखिए यहाँ डिटेल दिया हुआ है, साइज कितनी है पंद्रह सौ गुणे बाईस सौ, यानी opening size पंद्रह सौ विड्थ में है, बाईस सौ हाइट का इसका फ्रेम आएगा। अब डोर में होता क्या है दोस्तों कि डोर और window में दोनों में बहुत फर्क है। ज्यादातर window क्या होते हैं, एल्युमिनियम मटेरियल्स के बनाए जाते हैं। आप इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में भी चले जाएंगे या फिर कहीं और जाएंगे तो एल्युमिनियम हो गया, वुडन हो गए, या फिर कहीं कहीं स्टील के भी आते हैं जो कि एंगल्स को लगा के फिक्स किया जाता है। ये बहुत सारे छोटे वर्क पे आते हैं। तो आपको ध्यान क्या देने हैं कि जब डोर आप करने जाते हैं तो डोर की फ्रेमिंग जो होती है दोस्तों वो फाइनल फिक्स होने के बाद डोर के एज को भी प्लास्टर किया जाता है। window में जबकि ये चीजें नहीं होती है। window एक बार यदि फिनिश हो जाता है उसी के हिसाब से फ्रेम को कट करके और फिर बाकी असेंबलिंग की जाती है। जबकि डोर में क्या होता है कि ये फ्रेम होते हैं लोहे के, उनमें एंकर फास्टनर होता है, उनको एंकर करके उनमें कंक्रीट फिल की जाती है और फिर प्लास्टर किया जाता है। तो जैसे आपको 1500 गुणे बाईस की यदि डोर ओपनिंग है तो आप हाइट हमेशा 10 एम mm ज़्यादा रखें तो ज़्यादा बेटर होगा, और जो विड्थ होगी जितनी आपकी प्लास्टर थिकनेस है उसका 2.5 टाइम्स ज़्यादा रखें। 2.5 टाइम्स क्यों? सपोज कि यदि window frame का एक एज ये है तो 12 एम प्लास्टर इधर आएगा और 12 एम प्लास्टर इधर आएगा, तो 12 इंटू टू ट्वेंटी फोर एम हो गए, जबकि आप 6 एम और एक्स्ट्रा पकड़ के 30 एम एक्स्ट्रा ओपनिंग आप छोड़िए। इससे फायदा क्या होगा कि जब आप फ्रेम फिक्स करने जाएंगे तो आपको फ्रेम भी इजिली फिक्स हो जाएगा और फिर उसके ऊपर प्लास्टर करके आप बिल्कुल उसका एज मेकिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से एफ डी फोर का पंद्रह सौ गुणे बाईस सौ के हिसाब से यदि आप देखें तो opening size कितनी आ जाएगी, पंद्रह सौ दस गुणे बाईस सौ तीस। अब कहेंगे ये तो मैंने केवल लिख के दिया है, तो यहां देख सकते हैं दोस्तों कि जैसे ये पंद्रह सौ थी, वहां पे लिखा हुआ था जब हम brick work करेंगे तो पंद्रह सौ तीस का brick work करेंगे, वो ऐड करके ये, और जो हाइट होगी वो बाईस सौ दस एम रखेंगे। और दूसरी एक चीज और बताऊं, ये बाईस सौ दस जो है वो FFL से है, मीन्स देख सकते हैं यहाँ पे फिनिश फ्लोर लेवल। ऐसा नहीं कि आपने कोई स्लैब कर दी और स्लैब के यदि लेवल से आपने फिक्स कर दिया डोर या वहां से ओपनिंग कैलकुलेट कर ली तो आपका ये 50 mm का एरर हो जाएगा और डोर क्या होगी आपकी छोटी हो जाएगी, फ्रेम कट करना पड़ेगा। तरीका गलत है, फ्रेम कहीं कट नहीं करना है, एज पर जो opening size है वही रखना है। तो आप हमेशा FFL से पकड़ें। अब छोटा सा एक और एग्जांपल दूं, सपोज यहाँ पे स्लैब हो चुकी है पहले, यदि आपको brick work आपने कर दिया और डोर आपको फिक्स करना जरूरी ही है तो आप एक काम करें कि जो कंक्रीट का सरफेस लेवल है, कंक्रीट के सरफेस लेवल से FFL कितना ऊपर है आप ये कैलकुलेट कर लें अपने ड्राइंग से, जैसे 50 mm ऊपर है या कितना mm है, उस हिसाब से वो लेवल मार्क करें और वही लेवल जो फ्रेम का बॉटम लेवल आएगा वही होगा। ये हमेशा आप ध्यान रखिएगा दोस्तों। फिर से ध्यान दिलाना चाहूंगा आपको कि सपोज ये कंक्रीट का स्लैब लेवल है और ये फ्लोर फिनिश लेवल है, इसमें यदि 50 mm का गैप है, FFL जो होता है हमेशा कंक्रीट लेवल से ऊपर होगा। यदि 50 mm ऊपर है तो जो डोर का फ्रेम आएगा उसका बॉटम लेवल आप कंक्रीट सरफेस से 50 mm ऊपर रख के उसको फिक्स करेंगे। अब क्यों? क्योंकि 50 mm में टाइल्स वर्क भी आ सकता है, तो इस वजह से जब आप फाइनल फिनिश कर देंगे तो जो बॉटम लेवल आपने 50 mm ऊपर गैप करके रखा है वो टाइल्स लगाने के बाद बिल्कुल मैच कर जाएगा। तो ये चीजें ध्यान रखनी है। और यदि आपको टाइल्स के बाद फिर डोर फिक्स किए हैं आपने या फिर करने हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, वो टाइल्स आपका बॉटम लेवल हो जाएगा, उसको फिक्स करके आप कंसीडर कर सकते हैं। तो ये बातें थी डोर की दोस्तों। सेम आते हैं यहाँ पे window में। Window में कैसे करते हैं? डोर में तो आपने देख लिया कि window से अलग होता है और डोर की जो opening size होती है वो brick work में ज्यादा छोड़ी जाती है। जबकि window में क्या होता है दोस्तों, मैक्सिमम जगह पे window का भी जो opening size होता है वो आप हाइट में टेन एम एम ज्यादा छोड़ें और जो साइड में है वो लगभग जो आउटर साइड का प्लास्टर है या आपका जो प्लास्टर थिकनेस दे रखा है कहीं कहीं ट्वेल्व एम होगा, कहीं फिफ्टीन होगा, एज पर स्पेसिफिकेशन के हिसाब से, उसके हिसाब से इसकी भी ओपनिंग जो होगी brick work की दोनों प्लास्टर की थिकनेस को ऐड करके आप छोड़ेंगे। एग्जाम्पल के लिए देख सकते हैं आप यहाँ W2 का साइज देखिए दो मीटर बाई बारह सौ है, मीन्स दो मीटर विड्थ है और बारह सौ हाइट है। तो आप जो opening size होगी वो आपकी दो मीटर पच्चीस एम एम मीन्स बारह बारह एम एम प्लास्टर दोनों साइड ऐड किया गया है और बारह सौ हाइट की जगह आप ट्वेल्व वन फाइव एम एम का ओपनिंग आप छोड़ सकते हैं brick work के लिए। अब ये brick work के लिए ओपनिंग आप कह रहे हैं कि ऐसे इसमें पंद्रह एम एम क्यों लिया गया है, तो डोर में होता क्या है दोस्तों कि मैक्सिमम जो आप कभी-कभी brick work भी आ जाता है टॉप लेवल पे या फिर कहीं लिंटल आते हैं, तो लिंटल में सिक्स एम एम का प्लास्टर कंसीडर किया जाता है और नीचे जो है वो फ्लोर फिनिश में आ जाता है, इसलिए वहां पे थिकनेस यहाँ पे केवल टेन एम एम ऐड की गई डोर में हाइट के लिए, जबकि window में आपको पंद्रह एम एम ऐड किया जा रहा है। डिफरेंस यही है दोस्तों, क्योंकि window में बॉटम लेवल पे भी प्लास्टर आएगा और टॉप लेवल पे भी प्लास्टर आएगा। तो इस तरह से यहाँ देख सकते हैं आप कि window की ओपनिंग कैसे छोड़ते हैं। और ये यदि आपने गलती कर दी, बाई चांस एक्चुअल साइज पे छोड़ दिया, तो होगा क्या लास्ट में कि फिर आपको brick work साइड से तोड़ना पड़ेगा, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग वर्क होगा। अब सेकंड थिंग, window में फिर क्या होता है कि आप प्लास्टर फाइनली कर देते हैं, तो नॉर्मली आजकल जहां भी देखेंगे आप तो एल्युमिनियम ग्लेज्ड window होते हैं, तो इनमें प्लास्टर के बाद जो साइज बचती है दो तीन एम एम प्लस माइनस चल सकता है, जो ओपनिंग रहती है उसमें असेंबल कर दिया जाता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोस्तों कि window और डोर की जो opening size है वो कैसे छोड़ी जाती हैं या फिर कैसे उनका brick work किया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अब मुझे विदा दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो में बने रहने के लिए।